Hello my beautiful viewers, so guys आज हम बना रहे हैं कंदों की दो डिश। गाइस यहाँ पे कंदे उबाल कर रखे हुए हैं और कुछ कंदे मैंने छील कर ऐसे गोल गोल पीसेस में कट कर लिया है। तो गाइस एक होगी खट्टी मीठी कंदों की डिश और एक होगी मीठी डिश। तो गाइस उसके लिए मैंने एक टमाटर काट कर रखा हुआ है, पाँच छः हरी मिर्च काट कर रखी है क्योंकि मुझे थोड़ा सा तीखा पसंद है। उसके बाद कुछ मूंगफली को भूंज कर हमने पीस कर रखा हुआ है। एक पैन में दो छोटे चम्मच तेल डाला हुआ है, आधी चम्मच हम जीरा डालेंगे। उसके बाद हमारी हरी मिर्च जो है वो ऐड करेंगे। हरी मिर्च को अच्छे से भूंजना है, अच्छे से तलना है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी करना है, जिसका टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है आगे। अभी हरी मिर्च को साइड में करूँगी और जो टमाटर काट कर रखा हुआ था उसे इसमें ऐड करूँगी। टमाटर को ऐड करने के बाद मैंने कुछ हरी मिर्च निकाल ली एक प्लेट में और थोड़ी इसमें रहने दी है। टमाटर में हरी मिर्च का टेस्ट आ जाएगा उसके लिए और कुछ हरी मिर्च हम बाद में डालेंगे। इसमें मैंने नमक डाल दिया है और जो कंदे हमारे काट कर हमने रखा है उसमें भी स्वाद अनुसार नमक ऐड करो। आप जो भी जितना भी नमक लगता है उस हिसाब से आप ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पे टमाटर पक चुके थे, मैंने यहाँ पे कंदे डाल दिए, हरी मिर्च डाल दी है और जो मूंगफली है हमारी पीस कर रखी थी उसे भी ऐड कर दिया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, दो मिनट के लिए इसे पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है। ऑलरेडी हमारे कंदे बॉइल्ड है, पके हुए हैं, उबले हुए हैं। तो ये दो मिनट हो चुके हैं। अब हमने एक आधा नींबू लिया हुआ है, आप ज़्यादा नींबू का भी रस डाल सकते हो, जिस तरह का आप खट्टा पसंद करते हो उतना नींबू आप डाल सकते हो। यहाँ मैं आधे नींबू का ही यूज़ कर रही हूँ। गाइज़ हमारी डिश हो चुकी है रेडी और जितनी अच्छी ये डिश दिखाई दे रही है उतना ही टेस्ट में भी वो अच्छा है। गाइज़ ये बहुत टेस्टी था, तो मैंने तो खा लिया है बनाकर। अब आप भी फटाफट से ये वीडियो देखिए, बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट कर कर बताइए। चलिए नेक्स्ट डिश बनाते हैं, जिसके लिए जो कंदे हमारे पास बचे हुए थे उसे छील लिया है और हाथों से मिक्स किया है, मैश कर लिया है और उसमें हमने दही डाला है। यहाँ पे मैं मीठा और गाढ़ा दही यूज़ कर रही हूँ। अगर आप ये डिश बना रहे हो तो मीठा दही यूज़ करो, दही में पानी मत डालो, एकदम गाढ़ा गाढ़ा दही यूज़ करो। उसके बाद एक चम्मच यहाँ पे मैंने शक्कर ली है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो, अगर मीठा ज़्यादा पसंद है तो उतना डालो। यहाँ मैं किशमिश डाल रही हूँ क्योंकि इस डिश में किशमिश का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसके बाद जो हमारा भुंजा हुआ पिसा हुआ मूंगफली था वो ऐड कर दिया है। गाइस ये डिश भी हमारी हो चुकी है रेडी और देखिए कितना अच्छा लग रहा है गाइस देखने में, ये डिश खाने में भी उतना टेस्टी है। गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी ये डिश बनाकर खा सकें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस साइड में बेल बटन है उसे भी प्रेस करो, ऑल पर क्लिक करो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.